Hello welcome back to my channel Spice Up Your English. Guys आज के सेंटेंसेस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप इन सारे सेंटेंस को सीखना चाहते हैं और अच्छे से इंग्लिश बोलना चाहते हैं तो गाइज वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना ताकि आप इन सारे सेंटेंस को सीख सकें। तो गाइज चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला सेंटेंस है, यहाँ पे अपनी फ्रेंड से बोल रही कि hey please cover me, please cover me, यानी कि मुझे कवर करो, प्लीज़ कवर मी। तो गाइज ये दोनों लड़कियां एक सैलून में काम करती हैं, तो इसकी कोई एक फ्रेंड आ जाती है कॉलेज की, तो ये अपने फ्रेंड को देख के बोलती है कि मुझे, मुझे कवर करो, वो मुझे देख न ले, मुझे कवर करो, हे प्लीज़ कवर मी। तब ये बोले क्या, क्या हो रहा है, व्हाट, व्हाट्स गोइंग ऑन, यानी क्या बात है, व्हाट्स गोइंग ऑन, क्या हो रहा है। तब ये बोले कि वह कॉलेज से मेरी सहपाठी है, यही लड़की है, इसी को बोल रही है कि she is my classmate from college, she is my classmate from college, वह कॉलेज से मेरी सहपाठी है कॉलेज की, she is my classmate from college. तो वह सिर्फ यह ग्राहक है, जाओ उसकी हेल्प करो। तो ये बोले कि वो सिर्फ एक ग्राहक है, जाओ तुम उसकी हेल्प करो। So she is just a customer, just serve him. So she is just a customer, वह सिर्फ एक ग्राहक है, जस्ट सर्व हिम, जाओ उसकी हेल्प करो। सर्व का मतलब कि जाओ उसको जो चाहिए उसकी हेल्प करो, उसको दिलाओ जो उसको चाहिए। She is just a customer, वह सिर्फ एक ग्राहक है, जाओ उसकी हेल्प करो, जस्ट सर्व हिम। तो गाइज ये अपनी दोस्त को वो उस सामने नहीं जाना चाहती है क्योंकि उसको लगेगा कि मैं यहाँ पे नौकरी करती हूँ, जॉब करती हूँ, तो मेरा जो है इंप्रेशन ख़राब हो जाएगा, तो इसलिए वो जाना नहीं चाहती है। तो ये उसकी दोस्त बोली क्या हुआ, वो तो एक कस्टमर है ना, जाओ तुम उसको सर्व करो, जस्ट सर्व हर। तब ये बोले कि मैं उसके सामने एक नियमित कार्यकर्ता के रूप में नहीं जा सकती। I cannot show up in front of her as a regular worker, I cannot show up in front of her as a regular worker, यानी कि एज अ रेगुलर वर्कर के ना, मतलब नाते या एज अ रेगुलर वर्कर मैं उसके सामने नहीं जा सकती हूँ, मेरी मतलब कि बेइज्जती हो जाएगी अगर मैं उसके सामने गई, क्योंकि मैं एक यहाँ पे काम करती हूँ एज अ रेगुलर वर्कर, मैं यहाँ पे काम करती हूँ, अगर उसने मुझे ऐसा देख लिया यहाँ पे वर्कर के रूप में तो मेरी बेइज्जती हो जाएगी। तो वही ये बोले कि I can not show up in front of her. Show up का मतलब होता है कि दिखाई पड़ना या जाना, तो वही बोले कि I can not go in front of her या I can not show up in front of her, मैं उसके सामने नहीं जा सकती एज अ रेगुलर वर्कर, एक नियमित कार्यकर्ता के रूप में। तो इसकी दोस्त बोल रही है मुझे जाना होगा, खेल खेलने की कोई जरूरत नहीं है, come on I have got a go, I have got a go, यानी कि I have got to go, मुझे जाना होगा, I have got to go, there is no need to play games, there is no need to play games, यानी खेल खेलने की कोई जरूरत नहीं है, जाओ उसकी हेल्प करो, जाओ उसको सर्व करो, there is no need to play game, खेल खेलने की कोई जरूरत नहीं है। तो गाइज इससे ये बोले कि तुम मुझे कवर करो ताकि वो देख ना ले, तो ये बोले कि मुझे जाना होगा, come on I have got to go, मुझे जाना होगा, there is no need to play games, खेल खेलने की कोई ज़रूरत नहीं है। तब ये बोल रही कि सारा, उसने पास्ट में मेरे प्रेमी को चुरा लिया था, सारा Come on, she stole my boyfriend back then. She stole my boyfriend back then. She stole my boyfriend, उसने मेरे फ्रेंड को, उसने मेरे बॉयफ्रेंड को चुरा लिया था बैक then. बैक then का मतलब उसने कहा इस पास्ट में। तो वही ये बोले कि she stole my boyfriend back then, उसने मेरे बॉयफ्रेंड को पास्ट में चुरा लिया था, यानी कि जो मेरा पास्ट में बॉयफ्रेंड था इसने ले लिया था मेरे से, या छीन लिया था या चुरा लिया था। She stole my boyfriend back then. उसे देखना है कि मेरा व्यवसाय ठीक चल रहा है, ठीक है। तो गाइज ये बोल रहे कि मैं यहाँ पे वर्कर हूँ, बट मैं उसके सामने इस तरह से जाना चाहती हूँ जैसे कि मैं यहाँ इस, इसको ओन करती हूँ, मैं यहाँ की मालिक हूँ। तो ये बोल रहे कि मैं ऐसा नाटक करूँगी कि मैं यहाँ की मालिक हूँ और तुम मेरा हेल्प करना, ताकि उसे लगे कि मेरा जो बिजनेस है बहुत अच्छा चल रहा है और मैं अच्छा खासा कमा रही हूँ। तो आगे बोल रहे कि उसे देखना है कि मेरा व्यवसाय ठीक चल रहा है। Okay, she has to see that my business is going just fine. Okay, she has to see that my business is going just fine, यानी कि उसे देखना है कि मेरा बिजनेस, मेरा व्यवसाय ठीक चल रहा है। She has to see that my business is going just fine. Okay, please मेरी मदद करो, आखिर तुम मेरी दोस्त हो। Please help me, you are my friend after all. Please help me, you are my friend after all, यानी कि तुम मेरी फ्रेंड हो आफ्टर ऑल, आखिर तुम मेरी दोस्त हो। प्लीज हेल्प मी, मेरी मदद करो। तो ये अब बॉस बन के उसके सामने जा रही है कि हे लीसा तुम यहाँ क्या कर रही हो। अब अपने दोस्त के पास गई, अपने क्लासमेट के पास, उसको जाके पूछ रहे कि तुम यहाँ क्या कर रही हो। Hey Lisa what are you doing here, what are you doing here, तुम यहाँ क्या कर रही हो। तब ये बोल रहे कि हमने ग्रेजुएशन के बाद से एक दूसरे को नहीं देखा है। We haven't seen each other since graduation, we haven't seen each other since graduation, यानी कि ग्रेजुएशन के बाद से हमने एक दूसरे को नहीं देखा है। We haven't seen each other since graduation. ये बोली हाँ बहुत समय हो गया है, तुमको देखकर खुशी हुई। या it's been a long time, good to see you. It's been a long time, good to see you, यानी कि बहुत समय हो गया है। It's been a long time, good to see you, तुमको देखकर खुशी हुई। तुम इतने अच्छे सैलून में काम करती हो। You work in this wonderful salon, you work in this wonderful salon, तुम इतने अच्छे सैलून में काम करती हो। तो इसकी दोस्त बोली तुम यहाँ पे इतने अच्छे सैलून में काम करती हो, you work in this wonderful salon. तब ये बोले वास्तव में यह सब मेरा है, मैं इस सैलून की मालिक हूँ। तो गाइस ये अपने दोस्त से झूठ बोल रही ताकि बेइज्जती ना हो जाए। तो बोले कि well actually it's all mine, यह सब मेरा है। इट इज़ ऑल माइन, यह सब मेरा है। आई ओन दिस सैलून, यानी कि मैं इस सैलून की मालिक हूँ। आई ओन दिस सैलून, मैं इस सैलून की मालिक हूँ। तो यहाँ पे ये बोल रही कि you work in this wonderful salon, यानी कि तुम इतने अच्छे सैलून में काम करती हो। तब ये झूठ बोल रही कि बोल रही well actually it's all mine, I own this salon, यह मेरा है, it's all mine, I own this salon, मैं इस सैलून की मालिक हूँ। तो ये बोली तो तुम यहाँ की एक बॉस की तरह हो ना। So you are like a boss here, so you are like a boss here, तुम यहाँ एक बॉस की तरह हो, है ना। You are like a boss here, right. तब ये आगे बोले कि मुझे खुशी है कि तुम कॉलेज के बाद आगे बढ़ रही हो, तुमको शोभा देता है। Hey, I am glad you are moving on after college, it really suits you. Hey, I am glad you are moving on after college, it really suits you. Hey, मुझे खुशी है, I am glad you are moving on after college, तुम कॉलेज के बाद से बढ़ रही हो, यानी कि तुम अपने लाइफ में अच्छा अच्छा काम कर रही हो, अच्छे अच्छा खासा पैसा कमा रही हो, अपने लाइफ में ग्रोथ कर रही हो। You are moving on after college, it really suits you, ये तुमको शोभा देता है। तभी बोले थैंक्स, यानी कि धन्यवाद, थैंक्स, तुम यह सब कैसे मैनेज कर रही हो। तो ये बोल रही कि how are you managing all this, how are you managing all this, तुम यह सब कैसे मैनेज कर रही हो। तो ये मतलब बोले तुम यहाँ की मालिक हो, तुम ये सब कैसे मैनेज करती हो, how are you managing all this. तब गाइज यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि मेगन एक बेहतरीन बॉस है, वह बहुत अटेंटिव और प्रोफेशनल है। Megan is a great boss, she is very attentive and professional. Megan is a great boss, यानी कि बहुत ही अच्छी बॉस है, she is a very attentive and professional. तो गाइज बोल रहे कि वो जो है बहुत अटेंटिव और प्रोफेशनल है। तो गाइज अटेंटिव एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कि वॉचिंग, लिसनिंग टू और थिंकिंग अबाउट समबडी और समथिंग केयरफुली, यानी कि किसी चीज़ के बारे में देखना, सुनना और किसी को उसके बारे में सोचना बहुत ही ध्यान से, तो वही एकाग्रचित हो गया, सावधान या सतर्क, उसका मतलब होता है attentive. She is very attentive, यानी कि बहुत ही वो अटेंटिव है, वो हर किसी चीज़ को बहुत ही अच्छे तरीके से सोचती है, केयरफुली सोचती है, एंड प्रोफेशनल, यानी कि प्रोफेशनल है, यानी कि पढ़ी लिखी है, प्रोफेशनल है, प्रोफेशनली वो काम करती है। She is very attentive and professional, वो बहुत ही अटेंटिव है और प्रोफेशनल है। मैं देख रही हूँ कोई इस महीने पैसा कमाना चाहता है। तो गाइज ये लड़की जब इसकी तारीफ करती है तब ये इसको टोंट मारती है कि I see someone wants to earn a buck this month, I see someone wants to earn a buck this month, मैं देख रही हूँ कोई इस महीने पैसा कमाना चाहता है। तब ये आगे बोले तुम बहुत अच्छा कर रही हो सारा, you are doing great job. अपने फ्रेंड के सामने उसको बखान कर रही है कि तुम बहुत अच्छा काम कर रही हो, ये मतलब बॉस की तरह ट्रीट कर रही है अपने फ्रेंड के सामने। You are doing a great job Sara, तुम बहुत अच्छा काम कर रही हो। तब इसकी दोस्त बोले कि maybe one day I can be a big boss too, शायद एक दिन मैं भी बॉस बन जाऊं, यानी कि बहुत अच्छी बॉस बन जाऊं। Maybe one day I can be a big boss too, शायद एक दिन मैं भी एक बड़ी बॉस बन जाऊं। तो ये भी ऐसा, ये भी टोंटी मार रही है। तो आगे ये बोल रही है कि अगर तुम अच्छा करोगे शायद तुमको कोई इनाम मिले। Well if you play your cards right maybe you will be rewarded. If you play your cards right, अगर तुम अच्छा करोगे तो गाइज प्ले प्ले योर कार्ड्स राइट, इसका मतलब है कि अगर तुम अच्छे अपने, अपने काम को अच्छा करोगे, जो भी तुमको अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी उसको तुम अच्छे से उसका यूज करोगे, जो भी तुमको मौका मिलेगा उसका बहुत ही बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करोगे, कुछ भी चीज़ उसको अच्छे से यूज करोगे, उसका इस्तेमाल अच्छे से करोगे तो शायद तुमको इनाम मिले। Maybe you will be rewarded, शायद तुमको इनाम मिले। तो guys play one's card right, यह एक ईडियम है। इसका मतलब यही होता है कि कोई अपॉर्चुनिटी मिलती है, कुछ भी मिलता है तो उसका अच्छे से यूज करना, उस मौके का फ़ायदा उठाना, उसको गंवाना नहीं। तो वही बोल रही, well if you play your cards right maybe you will be rewarded, अगर तुम अच्छा करोगी तो शायद तुमको इनाम मिलेगा या तुमको इनाम दिया जाएगा। तो लीसा तुम कैसी हो, तो ये अपने दोस्त से आगे पूछ रही कि so Lisa how have you been, so Lisa how have you been, तुम कैसी हो। तो गाइस जब किसी से आप बहुत दिन बाद मिलते हो, एक महीने बाद, दस दिन बाद, तो उससे ये फ्रेज का यूज कर सकते हो कि तुम कैसे हो, हाउ हैव यू बीन. इसका मतलब यही है कि हाउ आर यू, तुम कैसे हो। बट अगर आप किसी से कुछ दिनों बाद मिलते हो तो आप ऐसे पूछ सकते हो कि हाउ हैव यू बीन, यानी कि जब आप उससे लास्ट टाइम मिले थे और अब तक वो किस, कैसा है, किस तरह से काम कर रहा है, कैसा है, क्या चल रहा है लाइफ में, क्या है क्या नहीं। इसका मतलब ये है कि तुम कैसे हो, क्या कर रहे हो आजकल, लाइफ में क्या हो रहा है। तो हाउ हैव यू बीन, तुम कैसी हो, ये आप तभी यूज कर सकते हैं जब आप किसी से कुछ दिनों बाद मिलते हैं। यानी कि अगर आप डेली मिल, मिल रहे हैं तो आप ऐसा नहीं बोलेंगे, तब आप बोलेंगे हाउ आर यू, तुम कैसे हो। बट अगर आप उसको दो दिन बाद, तीन दिन बाद, चार दिन बाद इस तरीके से मिलते हैं तो आप पूछ सकते हैं हाउ हैव यू बीन, तुम कैसी हो। तब ये बोल रहे हैं आज की दरअसल मेरी शादी की सालगिरह है, actually I am having wedding anniversary, I am having wedding anniversary, यानी कि मेरी शादी की सालगिरह है, I am having wedding anniversary. इसके बाद मैं डिनर के लिए जाऊंगी, after this I am going to the dinner, after this I am going to the dinner, इसके बाद, इसके बाद मैं डिनर के लिए जाऊंगी, after this I am going to the dinner. तब ये बोल रही बधाई, भाग्यशाली आदमी कौन है, यानी कि कॉन्ग्रेट्स, कॉन्ग्रेट्स यानी कि बधाई हो। Who is the lucky man, यानी कि तुम्हारा हस्बैंड कौन है, who is the lucky man, वो भाग्यशाली आदमी कौन है, who is the lucky man. तो गाइज बोल रही इट्स ग्रेग, इट्स ग्रेग यानी कि वो ग्रेग है। ग्रेग गाइज ये जो लड़की क्वेश्चन कर रही थी इसी का बॉयफ्रेंड था पास्ट में, तो वही ये बोले कि इट्स ग्रेग यानी कि वो ग्रेग है, इट्स ग्रेग। अब ये बोल रही है गाइज कि अतीत में जो हुआ उसके लिए माफ़ी मांगने के लिए मैं बहुत लंबे समय से इंतजार कर रही थी। I was waiting for so long to apologise for what happened in the past, यानी कि I was waiting for so long, मैंने बहुत टाइम तक इंतजार किया, टू अपोलोजाइज माफ़ी मांगने के लिए, for what happened in the past यानी कि पास्ट में जो हुआ था उसके लिए। तो गाइस अगर ग्रामेटिकली देखा जाए तो आप इसको बनाओगे पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में, आप इसको ऐसे बोलोगे कि I had been waiting for so long to apologise for what happened in the past, यानी कि जब भी आप टाइम दिखाते हो तो आप प्रेजेंट Perfect continuous tense, past perfect continuous tense या फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस का यूज़ करते हो जब आपको टाइम दिखाना हो। तो वहाँ यहाँ पे ये बोले कि मैंने बहुत लंबे समय तक मैं इंतजार कर रही थी माफ़ी मांगने के लिए जो कुछ भी पास्ट में हुआ था। तो आप इसको ऐसे बोलोगे कि I had been waiting for so long to apologise for what happened in the past. But आप कॉन्वर्सेशन में ऐसे भी बोल सकते हो कि I was waiting for so long to apologise for what happened in the past, यानी कि अतीत में जो हुआ उसके लिए मैंने बहुत टाइम तक इंतजार किया माफ़ी मांगने के लिए। आगे बोल रही है कि मैं तुमको मैसेज कर रही थी लेकिन ऐसा लगता है कि तुमने मुझे हर जगह से ब्लॉक कर दिया था। I was texting you but it seems like you blocked me everywhere. I was texting you, मैं तुमको मैसेज कर रही थी, but it seems like, but ऐसा लगता है कि you blocked me everywhere, तुमने मुझे हर जगह से ब्लॉक कर दिया था। You blocked me everywhere. तब ये बोले हाँ ठीक है, यह एक व्यस्त समय रहा है, या well it's been a busy time, it's been a busy time यानी कि ये मेरे लिए बहुत व्यस्त समय रहा है। It's been a busy time, और जो हुआ उसके बारे में बिल्कुल नहीं सोच रही हूँ। And I am not thinking about what happened at all, I am not thinking about what happened at all, यानी कि जो कुछ भी ये हुआ पास्ट में मैं उसके बारे में बिल्कुल नहीं सोच रही हूँ, मैं बिल्कुल नहीं सोचती हूँ, मैं सब भूल गई हूँ। I am not thinking about what happened at all. Greg कैसा है, क्या कर रहा है वो, तो ये आगे पूछ रही है ग्रेग कैसा है, वो क्या कर रहा है। So how's Greg, what is he doing. So how's Greg, what is he doing. Greg कैसा है, how's Greg, what is he doing, वह क्या कर रहा है। तब ये बोली मैं सच में जानती भी नहीं। Honestly I don't even know, honestly I don't even know, मैं जानती भी नहीं, मुझे पता भी नहीं है। I don't even know, तो ये बोले I don't even know यानी कि मुझे पता भी नहीं है, वह काम में बहुत व्यस्त रहता है। He is so busy at work, he is so busy at work, वह काम में बहुत बिजी रहता है। He is so busy at work, तो ये बोल रही कि वह हमेशा एक व्यस्त आदमी रहा है। Well he is always been a busy man, he is always been a busy man, वह हमेशा एक व्यस्त आदमी रहा है। He has always been a busy man. इसके अलावा वो बहुत पैसा कमाता है। Plus he earns a lot of money, plus he earns a lot of money, इसके अलावा वो बहुत पैसा कमाता है। तो गाइज ये बोल रहे हैं कि well he is always been a busy man, वह हमेशा से एक व्यस्त आदमी रहा है। Plus he earns a lot of money, इसके अलावा वो बहुत पैसा कमाता है। तभी आगे बोल रही है हाँ लेकिन तुम जानती हो कि मुझे सिर्फ प्यार चाहिए और एक मजबूत परिवार बनाना चाहती हूँ। या but you know I just want love and build a strong family. I just want love, मुझे बस प्यार चाहिए, and build a strong family, मैं एक परिवार बनाना चाहती हूँ। I just want a love and build a strong family, और हमारे पास जीने के लिए पर्याप्त है, इसलिए इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। And we have enough to live so it doesn't matter, and we have enough to live so it doesn't matter. तो गाइज यहाँ पे ये बोल रही है कि वो बहुत पैसा कमाता है, he earns a lot of money. तब ये बोल रही है कि I just want love and build a strong family, मैं बस प्यार चाहती हूँ और एक मजबूत परिवार बनाना चाहती हूँ। And we have enough to live, और हमारे पास जीने के लिए पर्याप्त है, सो इट डजेंट मैटर, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता वो कितना कमाता है कितना नहीं कमाता है, हमारे पास पर्याप्त है जीने के लिए। We have enough to live so it doesn't matter. Well guys, आज के इस वीडियो में इतना ही। जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आप नए नए सेंटेंस सीखे हैं और इस चैनल पर नए हैं तो गाइस प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको कोई डाउट है आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उसको रिप्लाई जरूर दूंगा। गाइज मैं आपसे अगले वीडियो में मिलता हूँ। Till then take care, keep practicing and thanks for watching.